दोस्तों, अगर आप wifi को यूज़ करते हैं या फिर आपने अभी हाल ही में wifi कनेक्शन लिया है अपने घर में, तो एक नॉर्मल सी प्रॉब्लम आमतौर पर देखने को आती है कि घर के सभी कमरों में wifi की range नहीं आ पाती, या फिर मान लीजिए आपका राउटर फर्स्ट फ्लोर पर रखा है और सेकंड फ्लोर पे उसकी range ठीक से नहीं आ रही है, तो उसी प्रॉब्लम को दूर करने का, आपकी जो range है उसको एक्सटेंड करने का काम करता है ये डिवाइस, जो कि है TP-Link का Wifi range extender. तो जैसा इसका नाम है वैसा ही इसका काम है। प्राइसिंग की बात करते हैं तो तकरीबन अट्ठारह सौ रुपये, वन थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास इसका प्राइस अभी फिलहाल इस पर डिस्काउंट भी चल रहा है। तो सेम प्रॉब्लम हमारे साथ भी है कि नीचे हमारा यहाँ पे राउटर है, यहाँ पे राउटर लगा हुआ है, तो हमारे ऊपर वाले फ्लोर पे जो है range नहीं आती है। उसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए मैंने इस wifi जो डोंगल है इसको यहाँ पर मंगाया है, एक्सटेंडर को मंगाया है। तो इसी की अनबॉक्सिंग आज की वीडियो में हम देखेंगे और देखेंगे कि कैसे इसको सेटअप करना है। यहाँ पे थ्री ईयर्स की वारंटी आपको देखने को मिल जाती है, सिंपल बॉक्स पैकिंग मिलती है, सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्क्राइब की गई हैं। ए सी सेवन फिफ्टी इसका मॉडल नंबर है और ये ड्यूल बैंड wifi राउटर है। चलिए खूनी खंजर की मदद ले लेते हैं और इसको जल्दी से कर लेते हैं ओपन। तो ड्यूल बैंड है, ये काफ़ी अच्छा है। अगर आप ड्यूल बैंड राउटर यूज़ कर रहे हैं तो और भी ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पे कुछ आपको क्विक इंस्टॉलेशन गाइड मिल जाती है, इसे पढ़ लेना, थोड़ा सा ईजी हो जाएगा आपके लिए। और हमारा जो अडेप्टर है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर दिखता है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है। नीचे की तरफ आपको इथरनल पोर्ट भी देखने को मिल जाता है और रीसेट के लिए यहाँ पे जगह दी गई है। यहाँ पर काफ़ी सारी डिटेल्स इसके बारे में बताई गई है, एस एन नंबर वगैरह यहाँ पर लिखा हुआ है। ऑल ओवर बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है। यहाँ पे आपको कुछ एलईडी इंडिकेशन भी देखने को मिल जाएंगे, ग्रीन कलर की लाइटिंग इसमें जलती है। यहाँ पे पावर का जो है आपका स्विच यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पे wifi 2.4 गीगाहर्ट्ज़ हो गया, 5 गीगाहर्ट्ज़ हो गया, सबके लिए इंडिकेशन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और ऑल ओवर दोस्तों काफ़ी अच्छा डोंगल है। अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरी स्पीड कितनी आ रही थी मेरे सेकंड फ्लोर पर। काफ़ी ज़्यादा बुरा नेट का कनेक्शन उस पर आ रहा था। तो यहाँ पर मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जो पहले स्पीड मेरे को मिल रही थी मेरे सेकंड फ्लोर पर, वो जो स्पीड थी वो काफ़ी ज़्यादा कम थी। आप देख सकते हैं कि टावर पहुँच तो रहे थे, वहाँ पे नेट wifi चल तो रहा था, पर स्पीड बिल्कुल नहीं आ रही थी। तो ये नॉर्मल सी प्रॉब्लम है जो आम घरों में या फिर कई आपके ऑफिस वगैरह में भी आपको देखने को मिल रही होगी। तो कनेक्शन मेरा काफ़ी अच्छा है, थर्टी एम बी पी एस के आसपास कनेक्शन है, पर उसके बावजूद यहाँ पे स्पीड नहीं आती है। अब चलिए दोस्तों सबसे पहले इस डोंगल को इंस्टॉल कर लेते हैं और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे हमारा जो स्पीड है वो इंक्रीज हो जाता है। दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ती है जिसे आप बॉक्स के ऊपर क्यू आर कोड स्कैन करके भी उतार सकते हैं। और जैसे आप इसे उतार लेते हैं दोस्तों, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना डिवाइस चूज़ करना होता है। जैसे कि हमारा ये range extender है तो हम इसे यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। इसके बाद आप देख सकते हैं पावर ऑन द, यहाँ पे जो एक्सटेंडर है उसे पावर ऑन करना है तो हमने ऑलरेडी कर ही रखा है। तो यहाँ पे काफ़ी ईजी तरीके से हो जाता है, यहाँ पे इंडिकेशन आपको दिख रहा होगा। अब दोस्तों हमें करना क्या है, बेसिकली हमारा जो राउटर हमने यहाँ पे लगाया हुआ है उसके साथ में इसको कनेक्ट करना होता है। तो चलिए जल्दी से इस प्रोसीजर को पूरा कर लेते हैं। अब ये सर्च कर रहा है हमारे एक्सटेंडर के लिए। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लॉगिन हो रहा है यहाँ पर RE200 में। ओके, तो थोड़ा सा समय लेता है। अब आपको यहाँ पे जो आपका पासवर्ड है वो यहाँ पर डालना है। इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पे वेटिंग दिखा रहा है। बहुत जल्दी प्रोसीजर हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसमें।
ओके, तो ऑलमोस्ट आई थिंक हो चुका है। अब यहाँ पे स्कैन हो रहा है दोस्तों। अब हमें जल्दी से अपने राउटर को सिलेक्ट कर लेना है। तो ये हमारा TP-Link का राउटर है और यहाँ पर अब हमारी जो सेटिंग्स हैं वो यहाँ पर अप्लाई हो रही हैं। कंफर्म लोकेशन, ठीक है। ओके, तो ये बेसिक सी चीज़ें रहती हैं, इसे आप सारा डन कर सकते हैं। कंग्रेचुलेशन, सब कुछ सेट हो चुका है। ओके, ये हमारे wifi को ज्वाइन करना चाहता है तो ओके कर देते हैं यहाँ पर। ठीक है, थोड़ा सा वेट करना होगा हमें यहाँ पर। ओके, तो आई थिंक ऑलमोस्ट डन हो गया। लॉगिन हो रहा है अब RE200 के अंदर, हमारे एक्सटेंडर के अंदर ये। और अब हमारा कनेक्शन आई होप कि यहाँ पर बन चुका है। यस, हमारा कनेक्शन बन चुका है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं दो कनेक्शन आ रहे हैं, एक तो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का आ रहा है, एक 5 गीगाहर्ट्ज़ का आ रहा है, क्योंकि ये डुअल बैंड जो है एक्सटेंडर है, तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। तो अब सारी चीज़ें सेट हो चुकी हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लाइंट्स में अगर हम जाएंगे तो यहाँ पे हमारा फ़ोन जो है इससे कनेक्टेड है, तो वो चीज़ जो है ये यहाँ पर दिखा रहा है। और कुछ और बेसिक आपको फंक्शन भी यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। ज़्यादा कुछ तो ऐसा इस ऐप के अंदर नहीं है, बेसिक बेसिक चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो अब ऑलमोस्ट सारी चीज़ें डन हो चुकी हैं। लाइटिंग आप देख सकते हैं 5 गीगाहर्ट्ज़ और 2.4 गीगाहर्ट्ज़ के ऊपर आ रही है। और अब जो टावर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया आने लग गए हैं, जो हमारा सेकंड वाला फ्लोर है। अब मैं आपको स्पीड टेस्ट दिखा देता हूँ। पहले जो हमारे कनेक्शन मिल रहे थे बहुत ही ज़्यादा बुरे मिल रहे थे, तो अब देखते हैं कि क्या हाल है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टावर बहुत बेहतरीन हो गए हैं और यहाँ पर हमारा जो कनेक्शन है वो बहुत ही अच्छे, wifi जो कनेक्शन है वो बहुत ही अच्छी स्पीड यहाँ पर दिखा रहा है। यहाँ पर डाउनलोडिंग और अपलोडिंग स्पीड देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ पे अपलोडिंग स्पीड है वो भी काफ़ी बेहतरीन आ रही है। तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा डिवाइस है उसने प्रॉपरली यहाँ पर काफ़ी बढ़िया तरीके से काम किया है। तो बेसिकली यही काम करता है दोस्तों ये एक्सटेंडर, वो 2 से 3 कमरों के लिए या फिर एक आध फ्लोर के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहता है। और अगर आप दोस्तों कोई स्मार्ट डिवाइस यूज़ करते हैं जैसे अलेक्सा या स्मार्ट होम, तो उसमें भी ये काम कर सकता है, क्योंकि कई बार होता है कि रूटर्स की range इतनी नहीं रहती है, तो आप उसे ईजिली एक्सटेंड कर सकते हैं इस राउटर की मदद से। दोस्तों अभी खैर इसका डिस्काउंट काफ़ी ज़्यादा चल रहा है इसके ऊपर, तो आपको हो सकता है 1800 से कम भी देखने में ये मिल जाए। इसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहां से जाकर आप इसे ईजिली बाय कर सकते हैं। तो खैर दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो थी वो इसी एक्सटेंडर के बारे में थी। तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो खैर दोस्तों फिर आज की वीडियो खैर यहीं तक थी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो फिर जल्दी ही मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, और तब तक के लिए take care and bye bye.